इसकोलास डैन ने 11 वर्ष पूरे किये हैं मेरे लिए ये निजी प्रसनता का विशे है जो कि विवेट ठाकुर को मैंने उसके बच्छपन से देखा है मैं 2006-2007 में जब आयाइटी जाता था खड़कुर में तो वहां के कविसम्मेलोनों का विवेट ठाकुर सेयोजक होता था और हमें कलकता लेने जाना आयरपूर्ट और वहां छोडने जाना कवियों के कमरों का इंजाम करना मुझे याद है कि उन्होंने मन्धन नाम से एक सारी आयरटी का एक लिक्ट्रिरी फेस्टिवल कराया था जिसमें पनुशी गोपालदास, नीरच सहाब, मुसीम बरेलवी सहाब, मुनवराना सहाब और हम और संपस्तरल बहुत सारे कवी गहे थे, सालों साल जाते रहे थे फिर मैंने उसे अपनी नौकरी करते वे देखा, व्यापार करते वे देखा और आज उसकी आँखों में मुरादाबाद को आयाइटियन्स का, इंजीनियर्स के पैदा करने का एक सांस्कृतिक केंद्र बनाने के जुनून और जज़वा है, उसके 11 साल पूरे होने पर मैं उसे आशिरवाद देता हूँ कि उसका ज़जवा पूरा हो, और जो बात कोटा के बारे में कही जाती है, मैं किसी एक खिलाब बात नहीं कह रहा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मुरादाबाद सिक्षा का उससे बहतर गड़ बने, इस सुचना के साथ, कि यहाँ आयाइटियन्स चाहे हो सकता, एक परसेंट कम पैदा हो, लेकिन उस खौब के पीछ पूरी मैनत करो स्कॉलस जान लगा दो, इंजीनर बनना ही है, लेकिन कोई तुम से ये कह कि इंजीनर बनना ही जिन्देगी का आखरी हासल है, तो उसको मना कर देना है, चुकि एक असफ़ल इंजीनर तुमारे सामने खड़ा हुआ है, मैं आयाइटि बंबे एक बार गया थ हमारा एक इंजीनर दोस्ता है, वो अंग्रेजी के उपन्यास लिखता है, दो चार उपन्यास लिखता है, नाम लेना ठीक नहीं, आप सब जानते हैं, बड़ा लुपदी चाप किताब लिखता है, तो हम दोनों के सामने माइक लगे हुए थे, तो उसने मुझे चेड़ते हुए का यह कुमार भी इंजीनर बनना चाहता था, यह च्छ यह महीने में भाग आया, तो मैं अब अक्तर-प्रदेश का आदमी जबाब ना दू दू का है का उक्तर-प्रदेश, तो मेरे हाथ में माईक था, मैं ने का रूप जा जो बात तेरे चार साल में समझ में आई, तो मेरे 6 महीने में समझ में आगए तू भी पडलिक के लेखक बना और मैं भाग के कभी बना बात तो बरावरी है तो इंजीनियर बनना आईएस बनना आईपियस बनना लेकिन पहले हिंदुस्तानी बनना इंसान बनना मनुष्य बनना ये स्कॉलस जैन के बच्चों देखो तुम्हें बहुत शांदार अध्यापक मिले है विवेक को मैं इसके बच्च्पन से जानता हूं मुझफरपूर से जानता हूं सारे अध् बन जाओंगा सफलतना मिले तो सोचना कुमार विश्वास बन जाओंगा अध्यरा गिरे ये दो पंक्ती मेरी गुन्गुनाना कि मैं स्कॉलस जानके 11 साल पूरे होने पे आया था और अपने अंदर उजाला पैदा करना बताना के उसी की दी हुई तॉलत उसी के नाम करता ह हवा का काम है चलना दिये का काम है जलना एक एखा तैयार रहे एगली बार हवा का काम है चलना दिये का काम है जलना वो अपना काम करती है मैं अपना काम करती है खुझ से भी मिलना सको इतने पास मत हो ना कोई चहरा हो कोई शेहर हो कोई परिक्षा हो कोई इनसान हो उसे इतना महत्विपूर्ण मत बनाना कि जिन्दगी महत्वपूर्ण लगनी बंद हो जाए जितने बच्चे यहां बेटें बेटा कभी भी सवभाग्यक और भूम हो में मत गिनना चुकि तो आदा किलो मीटर तक का दिखता है जो तुम्हारा भाग के लिख रहा है उसे तुम्हेरा आखरी सांस तक का दिखता है यहाँ सब्धों लोग बैटे हैं जो सफल सफल हुएं मैं सवयाँ मैं सफल आदमी हूँ प्रेम मैं सफल हुआ पडाई म आसफल हुआ, फिर कुछ दिन बाद राजमिती करी तो दोस्तों ने वहां भी आसफल करा, बहुत सारी आसफलता है, आस बहुत आसफल, ये विवेग को मैंने देखा है, इसने आसफलता जेली है, फिलिप नॉड़ा में काम शुरू किया, नहीं चला, नो करी-करी, लेकिन कि यहां शांदार स्कॉलर स्दैन ने बिता दी है, जे सबलता कामाल है, आसफलता भादा जाथा है?